हेलो डियर स्टुडेंट्स आज हम लोग FIIT का प्रैक्टिकल नंबर 6 डिस्कस करने जा रहे हैं जो है पॉलिनॉमियल इवालुएशन अब पॉलिनॉमियल इवालुएशन क्या होता है पॉलिनॉमियल इवालुएशन वो होता है जैसे मैंने यहां पर आपको एक फंशन दे दिया जैसे आपको यहां पर दिख रहा है यह 3x3 x3 x3-4 x2 अभी हमें इस इस फंशन में f of x में x के जगा अगर हम लोग ने 2.5 रखा यह x के जगा पर 2.5 रखा तो यह आएगा 2.5 का क्यूब minus 4 into 2.5 plus 4 इसकी value जो आएगी वो हमें print करना है जैसे देखो यहाँ पे मुझे find the value of the following function at कौन से point पर find करना है 2.5 पर find करना है using Skylab code अब हमें Skylab के code के थूँ इस function की value इस function की value at 2.5 पर find करना है तो सबसे पहले हम Skylab कोड में करते क्या है जो भी हमारा coefficient है अब यह coefficient क्या है coefficient हमारा यह जैसे यह 3 3 हमारे coefficient है 4 हमारे coefficient है minus 4 और फिर क्या है 2 यह हमारे coefficient है तो इसलिए सबसे पहले हमारे दोखो यहाँ पर x यहाँ पर हमारा constant और पहला coefficient 2 हमने यहाँ पर 2 लिख दिया फिर उसके बाद क्या है minus 4 तो second coefficient हमने minus 4 लिखा फिर दो कर यहाँ पर x square का term नहीं है बीच में तो x square की term की जगा का coefficient कुछ नहीं है तो नहीं है तो इसको हम zero consider करेंगे फिर अब यहाँ पर x cube x cube का coefficient क्या था 3 तो हमने यहाँ पर x cube का coefficient 3 लिखा उसी तरह से अगर x raise to 4 x raise to 5 का term होता तो हम उसे आगी भी consider करते तो हमने क्या किया यहाँ पर coefficient में जो भी हमें polynomial दिया है उसका हमने coefficient लिखा जैसे यहाँ पर पहला coefficient क्या था 3 तो हमने यहाँ पर 3 लिखा फिर दूसरा x square का coefficient क्या था x square यहाँ पर नहीं है तो हमने 0 लिखा फिर x का coefficient minus 4 फिर last में क्या था constant फिर हमने constant लिखा X की value कितने X is equal to 2.5 X की value हमने 2.5 पर find गी अभी result में हमें क्या print कराना है 0 result equal to हमें 0 अब हमने क्या किया for I अब में यहाँ पर I को 1 से लेके length of the coefficient length of the coefficient मतलब यह coefficient है coefficient करा है 1, 2, 3, 4 तो I हमारा कहां से 1 से लेके 4 तक की number ले रहा है और result में हमने क्या किया है result plus coefficient अब coefficient में दोख़ों यहाँ पर मैंने X की value 2.5 देदी तो यहाँ पर 2.5 पहले X 1 लेगा तो coefficient of 1 और X raised to 1 minus 1, 0 0 coefficient मतलब पहली value तो वो 2 लेगा फिर इसके बाद हम यहाँ पर next value I के जगा पर 2 रखेंगे तो second coefficient 2 minus 4 लेगा और यहाँ पर value 2.5 रखेगा और X 2 minus 1 X आएगा तो यह लेगा फिर उसी तरह से X square का लेगा X square का coefficient क्या है यहाँ पर 0 लेगा फिर उसी तरह से फिर यहाँ पर 4 रखेंगे तो X cube आजागा X cube यह वाली value लेगी और यह result के अंदर one by one store होते जाए add होते जाएगा और फिर बाद में हमें क्या display करेगा result result के बाद result of the evaluation point यह print होके हमें आजाएगा और फिर output में हमें यह answer आएगा लिखे अब यह आपका code था अब code के बाद हम इसे execute करके दिखाते हैं मैंने already यहाँ पर इसका code लिखके रखा था ठेके अब मैं इसको save and execute करता हूँ यहाँ पर execute किया है मैंने और आप देखो यहाँ पर मुझे print होके आगया 9.2.5 result of the evaluating polynomial at x is equal to 0 हमने क्या find किया हमने find the value of the function यह function की value यह जो आपको function की value at x is equal to 2.5 पर क्या होगी वो हमने calculate किया using skylight code सबसे पहले हमने यहाँ पर coefficient define किया और हमने x की किस value पर find करना है वो हमने define किया यहाँ पर हमने 0 से initialize कर दिया अच्छा i हमने i की value कहां से ले रहे 1 से लेके length of the coefficient length of the coefficient कितना है यहाँ पर 4 है यहाँ पर 4 है आपका 5 degree का polynomial हो सकता है 6 degree का हो सकता है according to यह उसी के coefficient उतने लंबे जाएंगे यहाँ पर 4 है 4 है coefficient length का तो 1 से लेके 4 तक iterate होगा और फिर यह one by one result store होते जागा और यहाँ पर print करेगा जो हमने अभी output में देखा अब यह दो polynomial मैं आपको दे रहा हूँ as a exercise आपको यह वाला polynomial निकालना है at x is equal to 20 पे निकालना है और आपको इस polynomial का x square plus 3x plus 2 इसकी value find करनी है at x is equal to 2 पे same method आपको same function यूज़ करना है अगर नहीं आपको cubic दिया है तो cubic polynomial अगर 4 degree का दिया है तो 5th degree का दिया है तो 5th degree का polynomial आप लेके चलना होगा number 6 था I think आपको यह helpful हुआ होगा यह दो question आपके लिए है आप इसे try केजिए हम next practical में next के साथ आप से मिलेंगे thank you